नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। पाकिस्तान के पूर्व कप्तान और महान तेज गेंदबाज Wasim Akram सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव रहते हैं। हाल फिलहाल के दिनों में उन्होंने कई तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेयर की थी जो काफ़ी वायरल भी हुई थी। हाल ही में अकरम ने बताया था कि वो काफ़ी लंबे समय से क्वारंटाइन में है और इसकी वजह थी कि वो ऑस्ट्रेलिया पहुंचे थे और ऑस्ट्रेलिया में क्वारंटाइन के नियम काफ़ी कड़े हैं और इसके बाद ही वो अपने परिवार से मिल पाए। स्विंग के सुल्तान के नाम से मशहूर फेमस अकरम 10 महीने के बाद अपने परिवार से मिल पाए और इस पल का उन्होंने एक खूबसूरत वीडियो अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर अपलोड भी किया है। वीडियो में जब अकरम अपने घर पहुंचते हैं तो उनकी बेटी Aiyla दरवाजे को खोलने के लिए दौड़ती है। इसके बाद बेटी पिता को सामने देखकर बेहद भावुक हो जाती है और दोनों एक दूसरे को गले लगा लेते हैं। अकरम अपनी बिटिया को गोद में उठाकर बड़े लाड प्यार करते हुए नजर आते हैं। आपको बता दें, ये छोटा सा वीडियो Wasim Akram की पत्नी ने शूट किया है और इस वीडियो पर पूर्व पाकिस्तानी ऑलराउंडर ने क्रेडिट उन अपनी बीवी को नहीं दिया, लेकिन माना जा रहा है कि ये वीडियो उनकी पत्नी शनिएरा अकरम ने ही बनाई है। अकरम ने वीडियो के कैप्शन में लिखा, आखिर 10 महीने बाद अपनी बेटी को देखने का मौका मिला। अकरम ने साथ ही प्रिंसेस को इतनी अच्छी देखभाल करने के लिए अपनी पत्नी शनिएरा का भी दिल से धन्यवाद दिया। आपको बता दें, शनिएरा Wasim Akram की दूसरी पत्नी है और शनिएरा ऑस्ट्रेलिया में सोशल वर्कर हैं। पिता और बेटी का ये खूबसूरत वीडियो फैंस को खूब पसंद आ रहा है और फैंस अलग-अलग प्रतिक्रिया भी जाहिर कर रहे हैं। आपको बता दें, कोविड नाइन्टीन ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस की वजह से अकरम पिछले 10 महीनों से अपने परिवार से दूर थे। इस दौरान पाकिस्तान में थे, जबकि उनकी पत्नी और बेटी ऑस्ट्रेलिया में थे। 55 साल के अकरम ऑस्ट्रेलिया पहुंचने के बाद 14 दिन का हार्ड क्वारंटाइन पूरा करने के बाद ही उन्हें फैमिली से मिलने की इजाज़त दी गई। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।